Hello everyone and welcome to Paul brother. हमारे देश भारत के नॉर्थ ईस्ट इलाके में स्थित राज्य मणिपुर जल रहा है। राज्य में दंगे इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं कि केंद्र सरकार को आर्टिकल 355 लागू करना पड़ा, जिसमें सूट एट साइट के ऑर्डर दिए गए, जिससे दंगे कर रहे लोगों को रोका जा सके और इन दंगों को ख़त्म किया जा सके। आखिर क्या वजह है मणिपुर के इन दंगों के पीछे और इन दंगों के चलते क्या इम्पैक्ट हमारे देश भारत पर होगा, बात करते हैं आज की वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। अभी मणिपुर में हो रहे दंगे मैतेई समुदाय और कुकी और नागा समुदाय के बीच हो रहा है, जिसके चलते आज मणिपुर राज्य जल रहा है। लेकिन इस विवाद का इतिहास पुराना है। अगर मणिपुर में हो रहे दंगों के रीज़न को समझना है तो मणिपुर के जियोग्राफिकल लोकेशन और यहाँ के समुदाय के लोगों के बारे में समझना होगा। बात करें अगर मणिपुर के पॉपुलेशन की तो इस राज्य में कुल छत्तीस से सैंतीस लाख लोग रहते हैं और यहाँ मुख्य रूप से तीन समुदाय के लोग रहते हैं, जिसमें मतई, नागा और कुकी समुदाय के लोग हैं। अब मतई में ज़्यादातर लोगों की संख्या हिंदू लोगों की है और उसके बाद मुस्लिम लोग हैं, तो वहीं नागा और कुकी समुदाय में ज़्यादातर ईसाई लोग हैं। लेकिन इसके अलावा नागा और कुकी समुदाय के लोगों को ट्राइब की मान्यता हासिल है, जिसके चलते नागा और कुकी समुदाय के लोगों को कुछ अधिक अधिकार मिलते हैं, जिनकी बात हम आगे वीडियो में करेंगे। इसके अलावा अगर मणिपुर राज्य के विधानसभा को देखा जाए तो कुल साठ में से चालीस विधायक मतई समुदाय से हैं, तो वहीं बीस विधायक नागा और कुकी समुदाय के हैं। इसके अलावा अगर मणिपुर राज्य के जियोग्राफिकल लोकेशन को देखा जाए तो मणिपुर राज्य के बीच में इम्फाल वैली है और बाकी चारों तरफ पहाड़ी इलाका है। अब मणिपुर के दस प्रतिशत हिस्से में मतई समुदाय का दबदबा है और ये समुदाय इम्फाल वैली में रहते हैं। बाकी नब्बे प्रतिशत हिस्से में नागा और कुकी ट्राइब रहते हैं। अब इन पहाड़ी और घाटी के बीच लोगों का विवाद काफ़ी पुराना है और मतई समुदाय की मांग है कि उन्हें भी ट्राइब का दर्जा दिया जाए, जिसके चलते इस समुदाय के लोगों ने मणिपुर हाई कोर्ट में एक पिटीशन भी फाइल किया हुआ है। दरअसल मतई समुदाय का मानना है कि नाइनटीन फोर्टी नाइन से पहले मतई को ट्राइब का दर्जा मिला हुआ था और इस समुदाय के लोगों की अपील है कि उनके पूर्वजों की ज़मीन, ट्रेडिशन, कल्चर और लैंग्वेज को सुरक्षित रखने के लिए ये दर्जा ज़रूरी है। अब इन सब के चलते मतई समुदाय ने एक कमेटी भी बनाई, जिसका नाम scheduled tribe demand committee of Manipur यानी कि एस टी डी सी एम रखा। अब इस कमेटी का कहना है कि मतई समुदाय के लोगों को पहाड़ों से दूर किया जा रहा है, जबकि नागा और कुकी समुदाय के लोग इम्फाल वैली में ज़मीन खरीद सकते हैं। ऐसे में मतई समुदाय के लोगों के लिए इम्फाल वैली और छोटा होता जा रहा है। लेकिन इसके विरोध में नागा और कुकी ट्राइब का कहना है कि मतई समुदाय के लोगों को पहले से ही रिजर्वेशन दिया गया है और उसके फ़ायदे भी उन्हें मिल रहे हैं। साथ में ही मतई समुदाय मेजोरिटी में है, और अगर उन्हें ट्राइब का दर्जा मिलता है तो मतई समुदाय का रिजर्वेशन और ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिससे नागा और कुकी समुदाय के लोगों के बच्चों को नौकरी और कॉलेज में एडमिशन के मौके और कम हो जाएंगे। इन सब के बाद हाल में ही मणिपुर हाई कोर्ट ने मतई ट्राइब यूनियन के पिटीशन पर सुनवाई करते हुए कहा कि राज्य सरकार इस पर विचार करे और अगले चार हफ्तों में जवाब दे। हालांकि कोर्ट ने मटाई को ट्राइब का दर्जा नहीं दिया था, बल्कि ये सिर्फ एक ऑब्जर्वेशन था जिससे कि इसका सॉल्यूशन निकाला जा सके। लेकिन फैसले के बाद मणिपुर विधानसभा में हिल एरिया कमेटी के विधायकों ने एक प्रपोजल पास किया और कहा कि कोर्ट के इस फैसले से वे दुखी हैं, जिसके बाद तीन मई को All India Tribal Student Union Manipur ने एक रैली आयोजित की, आदिवासी एकजुटता रैली, जो कि कैपिटल इम्फाल से लगभग पैंसठ किलोमीटर दूर चूराचांदपुर जिले के तोरबंग इलाके में हुई, जिसमें हजारों की संख्या में लोग शामिल हुए थे। इसी दौरान ट्राइब कम्युनिटी और मतई कम्युनिटी के लोगों के बीच हिंसा शुरू हो गई और देखते ही देखते ये हिंसा इतनी बड़ी हो गई कि बावन से अधिक लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। लेकिन वही इस हिंसा के पीछे कुछ और रीज़न होने का भी अनुमान लगाया जा रहा है, जिसमें एक कारण ये बताया जा रहा है कि ट्राइब कम्युनिटी के कुछ लोग मणिपुर के chief minister N Biren Singh को सत्ता से हटाना चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने ड्रग के खिलाफ बहुत कठोर कदम उठाए हुए हैं। अब जैसे अफीम की खेती को सरकार रोक रही है, जिसके चलते म्यांमार के इलीगल माइग्रेंट को नुकसान हो रहा है और ये माइग्रेंट मणिपुर के कुकी और जोमी ट्राइब से कनेक्शन रखते हैं। दरअसल दो मई को एन बीरेन सिंह ने एक ट्वीट किया जिसमें चूराचांदपुर में पुलिस ने दो लोगों के पास सोलह किलो अफीम बरामद किया था, जिस पर सीएम बीरेन सिंह ने अपनी प्रतिक्रिया देते हुए लिखा था कि ये लोग मणिपुर के फॉरेस्ट को बर्बाद कर रहे हैं और कम्युनल मुद्दों को अपने ड्रग बिजनेस के लिए भड़का रहे हैं। इसके अलावा एक कारण और बताया जा रहा है, जिसमें माना जा रहा है कि ट्राइब के कब्जे वाली ज़मीन को खाली कराए जाने के पर्पस से इन दंगों को किया गया है, क्योंकि जहां ये हिंसा हुई है वहां कुकी कम्युनिटी के लोग सबसे ज़्यादा हैं और इन सब दंगों के चलते जो टेंशन क्रिएट हुआ है उसके वजह से लगभग नौ हज़ार लोगों को किसी और जगह शिफ्ट किया गया है। अब भले ही रीज़न तीनों में से कोई भी हो, पर इन सब में नुकसान मणिपुर के लोगों का हुआ है। साथ में भारत जो इस समय दुनिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग इकनॉमी है, ऐसे में जब इस तरह की हिंसा होती है तो वो कभी भी किसी देश की इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं होता। साथ ही जब ऐसे दंगे होते हैं उन्हें भले ही आर्मी और पुलिस फोर्स की मदद से काबू में कर लिया जाता है, लेकिन लंबे समय तक उस एरिया में राज्य में तनाव बना रहता है, जिसके चलते उस राज्य के इकोनॉमिक एक्टिविटी और भी स्लो हो जाती है, जिससे अनएम्प्लॉयमेंट जैसी प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और इसके साथ अगर हमारा देश भारत इकोनॉमिक सुपर पावर बनना चाहता है तो भारत के नॉर्थ ईस्ट स्टेट का डेवलप्ड होना बहुत ज़रूरी है। उम्मीद यही है कि और ज़्यादा लोग अपनी जान ना गंवाएं और सरकार पूरी तरह से इन टेंशन सिचुएशन को कंट्रोल कर ले। Thank you so much video को यहाँ तक देखने के लिए। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपना ओपिनियन मुझे कमेंट में बताएं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।